नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप Redmi 12 5G mobile में आप किस तरीके से स्क्रीन में fingerprint lock लगा सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले सेटिंग में जाना है, उसके बाद जाना है यहाँ पर नीचे की तरफ और यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा fingerprint अनलॉक, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद पैटर्न, पिन, पासवर्ड किसी एक पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं पैटर्न पे क्लिक करता हूँ, आप जिस पर भी क्लिक करना चाहें उस पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर गॉट it का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ से एक पासवर्ड या पैटर्न आपको डाल लेना है, जो भी आप रखना चाहते हो। डालने के बाद फिर से कंफर्म करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद गाइज आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा, तो आपको अब fingerprint को स्कैन करवा लेना है। तो यहाँ पर आपको अपनी फिंगर को अच्छे से स्कैन करवाना है, जो कि आपके साइड बटन पे fingerprint दिया गया है। तो अच्छे से स्कैन करवाएंगे तो उतने ही फास्ट आपका fingerprint जो है वो वर्क करेगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हो मैं स्कैन करवा रहा हूँ और ये स्कैन हो चुका है। तो यहाँ पर डन पर क्लिक करेंगे और अब आपका देखिए फिंगर लग चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ फिंगर लॉक जो है यहाँ पर देखिए ओपन हो रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर जो है fingerprint lock लगा सकते हो।